Welcome to my channel Shikha's kitchen channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज फिर आपके लिए बिल्कुल नया वीडियो लेकर आई हूँ। वीडियो यदि अच्छा लगता है, वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को करिएगा लाइक, साथ ही साथ मेरे चैनल Shikha's Kitchen को सब्सक्राइब ज़रूर करें।
सिर्फ दो मिनट में भयंकर से भयंकर घुटने का दर्द, हाथ का दर्द, एड़ी का दर्द हो चाहे कमर का दर्द हो, जड़ से समाप्त हो जाएगा दोस्तों। और इसे बनाने के लिए, इस रेमेडी के लिए दोस्तों आपको यहाँ पर लेना है आंकड़े का पत्ता। आंकड़े का पत्ता जिसे बहुत सी जगह पर आंख कहा जाता है और साथ ही साथ इसे मदार भी कहा जाता है और प्राचीन काल से ही इसका उपयोग किया आता जा रहा है जोड़ों के दर्द से राहत दिलाने के लिए, चाहे हमारे घुटनों का दर्द हो, चाहे हमारे हाथों की उंगलियों का दर्द हो या हमारी कलाई का दर्द हो। कुछ इस तरह से ये पौधा जगह-जगह लगा रहता है। ये देखिए, शायद आप इसे देखकर पहचान गए होंगे। इसमें एक सफेद रंग का फूल होता है और इसके पत्ते कुछ इस तरह के होते हैं। इसके पत्तों में कुछ ऐसे रसायन होते हैं दोस्तों जो कि हमारे जोड़ों के दर्द से राहत दिलाते हैं और साथ ही साथ हमारे जोड़ों में जो सूजन आ जाती है उस सूजन को भी कम करते हैं। तो ये जो फूल, इसकी पत्तियां सभी कुछ बहुत ही उपयोगी है। और जब हम इसकी पत्तियों को तोड़ते हैं दोस्तों तो आप देखेंगे एक सफेद रंग का पदार्थ निकलता है, सफेद रंग का दूध निकलता है। अभी मैं आपको दिखाती हूँ, वह भी बहुत उपयोगी है। तो ये पौधा जो होता है औषधियों का भंडार है और आपको कहीं भी सड़क के किनारे, नाले के किनारे, मतलब कहीं भी मिल जाएगा, जगह-जगह मिलता है ये। या जहां पर खाली जगह पड़ी रहती है, खुली जमीन पड़ी रहती है, मैदान, खासकर मैदानी इलाकों पर ये बहुत ज्यादा मिलता है। ये देखिए, एक पत्ती को मैं अभी आपको तोड़कर दिखाती हूँ। दोनों के ज्वाइंट के स्टेम और पत्ती के बीच में जो जोड़ होता है, जैसे ही मैंने तोड़ा, ये जो सफेद रंग का पदार्थ है, दूध है इसका, जो कि बहुत जहरीला होता है दोस्तों। इस बात का आपको स्पेशली ध्यान रखना है कि ये दूध हमारे आंख पर, हमारे चेहरे के आसपास बिल्कुल नहीं लगना चाहिए। बहुत ही जहरीला दूध होता है, बच्चों की पहुंच से बिल्कुल ही दूर रखना है। हमें यहाँ इस्तेमाल करना है आंकड़े के पत्तों का। चार से पांच मैंने पत्ते लिए हैं दोस्तों। पुराने समय में भी इस तरह के जो जॉइंट पेन होते थे, कमर दर्द, जोड़ों का दर्द, जिन्हें गठिया की परेशानी रहती थी, अर्थराइटिस की परेशानी रहती थी, इस घरेलू उपचार को करते थे। तो यहाँ मैंने चार से पांच पत्तियां ले ली है। अब इन पत्तियों को आपको कुचल लेना है। थोड़ा ये पौधा जहरीला होता है दोस्तों, इसलिए इसको काम को सावधानी पूर्वक करें, किचन में ना करें। मैंने, मैं भी इसे अपने टेरिस पर बैठकर कर रही हूँ। आप देख सकते हैं एक पुराना सा पत्थर लिया है जो नीचे रखा है, आप देख सकते हैं। सिलबट्टे का यूज नहीं किया है मैंने, क्योंकि उसमें कई बार हम लोग चटनी पीसते हैं, तो ये पुराना पत्थर रखा था, उसी पे मैं कुचल कर इसका पेस्ट बनाऊंगी। कोशिश करें इसे बनाने के लिए जो भी बर्तन, जो भी चीज का इस्तेमाल करें, उसे आप खाने के बनाने में इस्तेमाल ना करें। तो मैंने भी ऐसी पुराना सा ये जो पत्थर रखा है इसी के ऊपर कूट रही हूँ। थोड़ा सा पानी का छींटा दे दिया है ताकि मैं इसका अच्छे से पेस्ट बना सकूं।
आप चाहें तो केवल इसके पत्तों को गर्म करके अपने जोड़ों के दर्द पर लगा सकते हैं। यदि आप इसका पेस्ट लगाते हैं तो और जल्दी आपको आराम मिलेगा। यदि घुटनों का दर्द ज़्यादा पुराना नहीं है, मान लीजिए कहीं हल्की सी आपको चोट लगी है, ज़्यादा पुराना नहीं है, एक से दो बार के इस्तेमाल में आपके जोड़ों का दर्द ठीक हो जाएगा। परंतु मान लीजिए बहुत सालों पुराना आपको गठिया की बीमारी है, घुटनों का, कमर का या गर्दन का दर्द है, तो इसके लिए आप कम से कम पाँच से छह बार इसका इस्तेमाल जरूर करें, तो ही आपको बहुत ज्यादा आराम मिलेगा। तो इस तरह से जैसे हम लोग चटनी पीसते हैं ना दोस्तों, बिल्कुल चटनी के जैसा ही पेस्ट बनाना है। थोड़ा मोटा होगा तो चलेगा, हमारा तो मेन मकसद है इसकी पत्तियों का जो रसायन है वह हमारे घुटनों पर, हमारे जॉइंट में लगे ताकि हमें आराम मिले। तो बस इस तरह से मैंने इसे कूट लिया है, आप देख सकते हैं। और साथ ही साथ दोस्तों इसे लगाने से आपकी जो मांसपेशियां हैं जिनमें बहुत ज़्यादा अकड़न हो गई है, ऐंठन हो गई है, हड्डियों का जो दर्द है बिल्कुल ही ठीक हो जाएगा। इतना ज़्यादा ये फायदेमंद है। तो इस तरह से आपको इसे पीसना है। और पत्तों का का कैसे यूज़ करना है, मान लीजिए आप सोचेंगे अरे हमें नहीं पीसना है इसे, तो बिना पीसे भी कैसे यूज़ करना है ये भी तरीका मैं बताऊंगी अभी आपको। एक चम्मच नमक डाला है, आंकड़े के पत्ते जिसका मैंने इस तरह से पेस्ट बनाया है उसमें एक चम्मच नमक डाला है। नमक भी बहुत अच्छा दर्द निवारक होता है दोस्तों। ये जो आंकड़े का पौधा होता है, आंकड़े का पेड़ होता है दोस्तों, इसमें जो प्राकृतिक रसायन होते हैं वे गठिया के दर्द को तेजी से खींचते हैं, जोड़ों की सूजन को कम करते हैं। परंतु बस इसका प्रयोग आप लोग बहुत सावधानी पूर्वक करें। आप चाहें तो इसके कुछ पत्तों को ले लें और पत्तों को थोड़ा सा गर्म करके लगाना है दोस्तों। आप देख सकते हैं जैसे ही मैं पत्ते उखाड़ती जा रही हूँ इसमें से दूध निकल रहा है, तो बहुत सावधानी पूर्वक करें, बहुत अच्छे से। इसके बाद आपको हैंड वॉश करना है, कहीं भी कुछ लगना नहीं चाहिए। अब यहाँ पर मैंने लिया सरसों का तेल। सरसों का तेल सबके घर पर होता है, यदि सरसों का तेल नहीं है तो कोई बात नहीं, आप यहाँ पर तिल का तेल ले सकते हैं, सेसमे ऑयल ले सकते हैं आप, सरसों का तेल ले सकते हैं आप, या फिर कुछ नहीं तो आप यहाँ पर ले सकते हैं कैस्टर ऑयल, अरंडी का तेल। और अरंडी का तेल भी नहीं है तो सरसों तेल तो शायद सभी के घर होगा। तो पत्ते के दोनों तरफ ही मैंने लगा लिया है, परंतु इसे, इस पत्ते को किस तरह से लगाना भी मैं वीडियो में आगे बताऊंगी। तो पत्ते का जो सीधा हिस्सा है उसे आपको अपने घुटने की तरफ रखना है। तो इस तरह से अगर आप पत्ती को पीस कर लगाना नहीं चाह रहे हैं तो आंकड़े की पत्तियों को तेल लगाकर तवे में ले लें और बढ़िया अच्छा इसे गर्म कर लें। यहाँ पर तवा भी मैंने बहुत पुराना वाला लिया है दोस्तों, जिसका प्रयोग मैं बहुत कम करती हूँ रोटी बनाने में। तो आप कोशिश करें अपने किचन के बर्तन का इस्तेमाल ना करें, या फिर आप एक काम कर सकते हैं, तवे के उल्टे हिस्से पर सिकाई करें, तवे के सीधे हिस्से पे सिकाई ना करें। भले हम तवे को मांझ लेंगे, साफ कर लेंगे, परंतु फिर भी हो सके तो तवे के पीछे के हिस्से में गर्म करें, या जो बर्तन जिसका इस्तेमाल आप लोग कम करते हैं उसमें भी इस पत्ते को हल्का सा गर्म करना है।
तीन से चार मिनट तक के गर्म करना है और गरम-गरम ही इस पत्ते को लगाना है। तो आप चाहे तो पेस्ट बनाएं और पेस्ट बनाने के बाद आप इस पत्ते को लगाकर तुरंत ही किसी पुराने कपड़े से बांध लें या कवर कर लें। और अगर पेस्ट बनाना नहीं चाहते हैं दोस्तों, तब आपको क्या करना है कि सीधे पत्ते भी लगा सकते हैं, परंतु पत्तों में तेल लगाकर गर्म करके लगाएं। उसके बाद कोई पुराना कपड़ा कर ढांक लें या फिर पुराना कपड़ा लपेट लें ताकि गर्माहट बनी रहे। और आप चाहें तो हल्की सी सिकाई भी कर सकते हैं। तो अभी तो मैंने आपको पेस्ट बनाने का भी तरीका बता दिया है, ये अलग-अलग दो तीन तरीके बता रही हूँ। जो भी आपको बहुत ज्यादा सुविधाजनक लगे आप उस तरीके को जरूर फॉलो करें दोस्तों। पुराने से पुराना जो घुटनों का दर्द है, कमर का दर्द, एड़ी का दर्द कुछ ही दिनों में गायब हो जाएगा। तो इस तरह से मैंने लगा दिया है घुटने पर। और ये जो आंकड़े का पत्ता, इसकी जो नस है आप देख रहे हैं, हमें जो सीधा भाग है पत्ते का, जो हरा और सीधा भाग है वह घुटने के अंदर तरफ रखना है। और जो इसकी नस है पत्ते के, जो मोटी-मोटी नस दिख रही है, इसे आपको बाहर रखना है, अपने शरीर के बाहर रखना है, जैसे मैंने रख के दिखाया है कुछ इस तरह से। ये जो नस है इसे बाहर रखें और हरे पत्ते को, चिकने हिस्से को आपको अपने घुटने से टच करना है। आप कमर में भी बांध सकते हैं। आपकी मान लीजिए पैरों की एड़ियां दुख रही हैं, हाथ की कलई दुख रही है, हाथ की कोहनी दुख रही है, जोड़ों में जहां भी दर्द है, आपको इन पत्तों को हल्का सा तेल लगाकर गर्म करना है और गरम-गरम ही इसे बांधना है, इतना गरम जितना आप सहन कर सकें। धागे से लपेट लें ताकि पत्ते अपनी जगह से हिलने ना पाए, खसकने ना पाए। और बस कोई पुराना कपड़ा हम बांध लेंगे। आप चाहें तो किसी कपड़े से थोड़ी सी सिकाई भी कर लें दोस्तों। ये जो आँख की पत्ती होती है दोस्तों, ये मतलब एक आयुर्वेदिक पौधा माना जाता है। ये ना सोचें कि अरे ये जंगली पौधा है, ये आयुर्वेदिक पौधा है और जोड़ों के दर्द के लिए तो ये रामबाण नुस्खा है दोस्तों। सूजन भी खत्म होगी। और साथ ही साथ दोस्तों ये ऐसा कहा जाता है, बहुत से लोग तो इसे पैरों के तलवे पर भी लगाते हैं जिन्हें शुगर की बीमारी होती है ना, डायबिटीज की। इसके पत्ते को बस ऐसे ही तेल लगाकर गर्म कर कर अपने पैर के तलवों पर दो तीन घंटे लगाकर रखते हैं। ऐसा बोलते हैं कि शुगर भी खत्म होती है। परंतु आज तो मैं आपको जॉइंट पेन के लिए ही ये वीडियो शेयर कर रही हूँ। इसके अलावा जोड़ों के दर्द से राहत पाने के लिए दोस्तों कोशिश करें ठंडा पानी ना पिएं, फ्रीज का ठंडा पानी ना पिएं, खट्टे फल ना खाएं, इमली, नींबू या कोई भी खट्टा पेय आप ना लें। साथ ही साथ दोस्तों थोड़ी देर धूप में जरूर बैठें। धूप में बैठने से हमारे शरीर में विटामिन डी का निर्माण होता है, जो कि एक बेस्ट औषधि है। तो विटामिन डी की भी पूर्ति होगी, इसलिए सनलाइट में थोड़ी देर जरूर बैठें। और साथ ही साथ ये पेस्ट लगाकर आपको इस तरह से पत्ते को बांध कर रखना है। एक पुराना कपड़ा चारों ओर लपेट दूंगी ताकि पत्ते की गर्माहट बनी रहे। तो बहुत बढ़िया नुस्खा है दोस्तों, मैंने खुद ने आजमाया है।
और पुराने समय दादी नानी लोग क्या करते थे दोस्तों, यही घरेलू उपचार करते थे। बाजार में तो तरह तरह के लोशन आते हैं, तरह तरह की क्रीम आती है, तरह तरह के ऑयल्स आते हैं जॉइंट पेन के, परंतु उनसे उतना आराम नहीं मिलता है जितना कि इससे मिलेगा। और कोई भी खर्चे की बात नहीं है दोस्तों, आसानी से आपको आंकड़े का पौधा कहीं भी किसी भी जगह पर मिल जाएगा। बस इसका प्रयोग आप सावधानी पूर्वक करें, बच्चों की पहुंच से दूर रखें। इसका जो दूध होता है बहुत जहरीला होता है, इसलिए थोड़ा सा ध्यान रखें। तवे को मैंने वापस गरम कर लिया है और एक पुराना सूती कपड़ा ले लिया है, उसे मैं गरम करती जा रही हूँ गरम तवे पर रख कर। और जहां मैंने अभी ये पेस्ट लगाया है, आंकड़े के पत्तों को लगाया है दोस्तों, वहां पर हल्की हल्की गरम गरम सिकाई करती जा रही हूँ। तुरंत ही घुटने के दर्द, कमर का दर्द, एड़ी के दर्द से आपको राहत मिलेगी। आप खुद देखेंगे कि अरे वाह, हमें कितना अच्छा लग रहा है। तो वीडियो अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, Shikha's Kitchen चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, कमेंट जरूर करिएगा दोस्तों कि इस वीडियो की इन्फॉर्मेशन आप लोगों को कैसी लगी। अच्छी लगने पर लाइक जरूर दें।